हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins My World. आज बहुत ही गंभीर टॉपिक लेकर आई हूँ अपने चैनल पे, क्योंकि बहुत सारी ऐसी महिलाएँ होती हैं जिनके मन में ये सवाल होता ही होता है कि क्या वो गर्भावस्था के दौरान हस्तमैथुन या Masturbation कर सकती हैं या फिर इंटीमेशन कर सकती हैं। लेकिन देखिए, बहुत सारे लोगों का ये भी मानना होगा कि ये गलत है, इसको नहीं करना चाहिए। लेकिन फिर भी मैं आपको बता रही हूँ कि इस समय महिलाओं का जो शरीर है उसमें बहुत सारे उतार चढ़ाव होते हैं, हार्मोनल इम्बैलेंसेस होते हैं, जिसकी वजह से हो सकता है कि उनकी कामेच्छा जो है वो बढ़ जाए या फिर कामेच्छा कम हो जाए। तो जिन महिलाओं की कामेच्छा अगर बढ़ जाती है और उनका पति साथ नहीं देते हैं, उस केस में वो Self sex का सहारा लेती हैं, जो कि कहीं ना कहीं गलत कह सकते हैं या सही कह सकते हैं। मैं इसका जवाब आपको डिटेल अभी देना चाहती हूँ इस पूरे video में, लेकिन मैं आपको ये बात बता दूँ कि ये गलत क्यों है और ये गलत क्यों नहीं है। इसका सिंपल सा आंसर ये है कि अगर आपकी जो pregnancy है वो हाई रिस्क pregnancy नहीं है, मान लीजिए कि आपकी pregnancy में किसी अदर रिस्क की कोई संभावना नहीं है, तो आपके लिए ऑर्गेज़म और संभोग जैसी चीज़ें कर सकते हैं आप, लेकिन कुछ टाइम ड्यूरेशन होता है जिसे आप अपनी डॉक्टर से खुलकर बात कर सकें। आप हस्बैंड वाइफ दोनों अगर खुलकर बात करेंगे अपने डॉक्टर से तो वो आपको क्लियरली चीज़ों को एक्सप्लेन करेंगी। लेकिन बहुत सारे केसेस में ऐसी होती हो जब आपकी हाई रिस्क pregnancy होती है, जिस समय आपको इस तरह की एक्टिविटीज़ से दूर रखा जाता है, दूर रहने की सलाहें दी जाती हैं, तो उनका भी कहना सही है, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि ऑर्गेज़म सुख न देकर आपके कॉन्ट्रैक्शंस को भी बढ़ा सकता है। आपकी यूटेराइन कॉन्ट्रैक्शंस अगर बढ़ेंगे तो आपको प्रसव पीड़ा होने में ये इनिशिएट करता है, ये प्रसव पीड़ा आपको दिला सकता है। इसलिए बेहतर होगा कि आप इन सब चीज़ों से दूर रहें। तो आप कोई भी एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, प्लीज़ अपने डॉक्टर से कुछ भी मत छुपाइए, क्योंकि देखिए डॉक्टर्स आपकी अच्छी गाइड होती हैं, आपको क्या करना चाहिए, आपको क्या नहीं करना चाहिए, आपकी pregnancy एक हाई रिस्क pregnancy है या नहीं है, ये खुलकर अपने डॉक्टर से ज़रूर बात करें। आपकी कोई भी एक्टिविटीज़ को भी ऐसा ना हो कि आपके बच्चे पर असर कर जाए या आपके बच्चे के लिए कोई नुकसानदायक तो नहीं हो, तो एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर खुलकर बात कर सकें, क्योंकि बहुत सारे केसेस में ऐसा देखा जाता है कि इस तरह की एक्टिविटीज़ शायद सब क्राइनिक हैमरेज वगैरह भी इसका एक रिज़ल्ट हो सकता है। तो एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर बात करें। देखिए पूरा जीवन पड़ा हुआ है, लेकिन अभी आपके और आपके बच्चे के हेल्थ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपका बच्चा स्वस्थ होकर इस दुनिया में आ जाए, उसका स्वस्थ रहना काफ़ी ज़रूरी है, इसलिए आप एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर बात करें। होप आपको मेरा ये video थोड़ा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ एक बार मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर प्रमोट करना चाहते हैं मेरे चैनल तो बेशक करिए, मुझे बहुत खुशी होगी। मुझे काफ़ी अच्छा लगता है आप लोग इतने अच्छे फीडबैक देते हैं, जिसके मैं दिल से धन्यवाद करती हूँ। तो thank you so much for watching Twins My World.